ग्रामिन इलाके से शहर में पढ़ाई के लिए आये चात्र ने अग्यातकार्णों से किराई के मकान में फासी लगा दी म्रतक छात्र भवर को अथानक शेत्र के अभिनावनगर में अपनी बेहन के साथ रहकर MSC की पढ़ाई कर रहा था लेकिन बेहन रक्षबंधन के बाद से ही गाउं गई हुई थी म्रतक छात्र यहां कुछ दिन पहले ही गाउं से एड्मिशन के लिए आया था अचानक छात्र ने आत्मात्य जैसा कदम क्यों उठाया इस पर पुलिस जाज कर रही है दरसल इंदोर भवर को अनिवासी रितेश पिता भारत सिंग मंडलोई ने किराय की मकान में फांसी लगा ली है युवक पढ़ाई में होश यार था और इंदोर में रहकर MSC Computer Science की पढ़ाई कर रहा था अचानक छात्र ने इस तरह का कदम क्यों उठाया है अब तक इसकी जानकारी किसी के पास नहीं है फिलहाल पुलिस ने मोबाइल जब्त कर जाज शिरू कर दी है इधर परीजनों का कहना है कि रितेश धार्मिक प्रवर्ती का था साथ ही युवक का किसी से भी विवाद नहीं था पारिवारी का अर्थिक स्थिती भी अच्छी थी लेकिन इस तरह का कदम आखिर युवक ने क्यों उठाया यह परीजनों के लिए भी एक बड़ा सवाल बना हुआ है जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर जाज शिरू कर दी है पुलिस ने शाओ को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है फिलाल पुलिस शाओ का पोस्ट मार्टम करवा रही है जिसकी बाद पोस्मार्टम रिपोर्ट और जांच में आत्महत्या की असल कार्णों का खुलासा हो सकेगा। की शुनि दपट्टा खंदा लगा है व् लटकाव तो थी वह आंके देखा भी पंचिनावा मन आया है ताला को दराब कर तो तो दार्वा तो अंदर देखा का छासी कर लटका लृत प्याद। जिसकी बड़े बापा लटका ये उनने पेजाने के मार्टक रितेश, पिता भा यहां पढ़ता है तो फुलकर कालेज में पढ़ता है वो कम्पुटर साइन्स पढ़ रहा है पढ़ने में होशयार था पढ़ने में समझदार है मामनें टेलेंग ता जामी प्रोर्ति का था यह कदम इसा त्यों था पता नहीं चाहिए कुछ इसके पहले जो कुछ जानकारी मिली आपको कैसे पता चला कि इस तरह का कदम उठा लिया क्या किया इस पता तो मुझे जो मेरे काम साफिस में था तो बालिका ने पहुन लगाए भी जो है रूम पे है इंदोर में और दर्वाजा नि खोल रहा है वो बस इतना मैंने सु प्रणा तो मैं जो है कार लेके नहीं आ गया है तो यहां तीन गंड़े बाहा है जब तक मेरा एथ चोटे मेरे मेरे बच्चा और भानजी जो है यहां चोटे भाई का लड़का रहता है वो यहां दिया है कि पुलिस कारवई के बारा बाहर से निकालकू स्क्रिश के लिए कि एम रूम ने मैंने फिरार के उससे मुलाकाट कि आप क्या करते हैं फरकुन ने टीचर है जब बात की इस तरह की कुछ के किसी तरह से परेशान है कुछ भी नी शार थोड़ा भी नी कुछ भी नी मालूम कहीं से कहीं तक नी था बेटी करते हैं